So Hello Students, यहाँ पर आज एक इतनी बड़ी मिस्टेक IIT कंडक्टिंग कमेटी कर सकती है, अब यह IIT का फॉल्ट है, या फिर यह सेंटर का फॉल्ट है, या फिर यह नेट कनेक्टिविटी का पावर का फॉल्ट है, बहुत बड़ा फॉल्ट हो करके आया है, एक सामने आज जो सिव Students के हित में है, चलो सारा सब कुछ जानते हैं, मेरे साथ कॉल पर कनेक्टेड है, एक स्टुडेंट है हमारे श्रेयस और जैसे वह एक्जाम सेंटर से बाहर आए, उन्होंने कॉल के और फिर मुझे अपनी आप बीती सुनाई, तो एक बार उनकी जो भी सारा सब कुछ रहा, उस सब को सुनते हैं, और फिर उसके बाद क्या हुआ है यह, क्या इसके लिए वाइस रेज करनी चाहिए, अड़ा टीम आपकी प्रपरेशन में तो आपके साथ है ही, लेकिन आपके साथ अगर किसी भी जगे पर कहीं पर भी कोई भी आगर गलत इंजस्टिस होता है, तो अ सर, इनिशियली पावर कट अफ हैज बिन टुक प्लेस एट तेन एम तिल एट आपका पेपर साधेनों बजे मॉर्निंग वाला आपका सैट था, अच्छा एक चीज और सुनने को यहां पर एक और मिल रही है, एक बड़ी मिस्टेक और, कि अभी जो सैट टू वाला पेपर ह होना है ना तो कुछ इस्टुजेंट्स जो है डेली के सेंटर में अब एक्च्वल सेंटर का पता नहीं लेकिनों बता रहे हैं कुछ टेकनिकल फॉल्ट की वजए से उनका पेपर जो हो रखा ऐसा बोलें कि अभी थोड़े डिले के साथ स्टार्ट होगा सेंटर पर वो लो इंडिया से थोड़ा सा बिलोंग नहीं करते हैं महाराष्ट्रे से बिलोंग करते हैं तो अगर हिंदी में आप जितना भी बोल सको यह बाकि कोई बात नहीं विद्ध इंग्लिस ऑल्सों यूद्ध टैल यह सर इंग्लिस ऑके ओके ओके पिर बताएं उसके पास दस बजे के अब करीब क्या हुआ फिर पावर कट खूगा तो इस स्क्रीन से सब कुछ चला गया यह फिर इस्क्रीन ब्लैक होगी थी क्या हुआ फिर उसके बाद वापस से स्टार्ट हो गया है न कितनी देर बाद वापस से स्टार्ट हुआ कि यह वापस उसी पोजिशन पर आपने छोड़ा उस पोजिशन पर नहीं था आपने कुछ सब्सक्राइब कर लेंगे आपके जो भी सेंटर्स पर जो लोग अटेम्ट कर रहे थे वह कुछ कुछ आपने कितने सब्सक्राइब कर लिए थे इस बीच में देख लिए थे मतलब रो लिए थे यह जो जो इजी कोश्चंस उनको देख कर अटेम्ट करने स्टार्ट करने तो आपने ट्वंटी थार्टी कोश्चंस में कई कोश्चंस आप कर भी चुके होंगे शॉरली कुछ अच्छा मतलब यह तो वह ऐकाश्चंस नेकर फॉर्टी कोश्चंस जिनको आप देख चुके थे उन में से 10 कॉश्चंस करीब बिलकुल चेंज हो चुके थे आप उनमेंसे कुछ कॉश्चंस अटेम्ट भी कर चुके होंगे आपके कुछ कॉश्चंस उनमें से सही भी होंगे और क्या पता बाकी 65 कोश्चन में से भी कई कोश्चन चेंज ओचुके होंगे यह तो आप उन में से बता रहे हो जो आपने देख चुके है ना अच्छा बाकी कोश्चन वही थे और उनके जो आप अंसर्स मार्ग कर चुके थे एनेटी वाले के अंसर फिल कर चुके थे या ऑप्शन्स टिक कर चुके थे वो मिले आपको या फिर नहीं मिले यह सर अच्छा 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 आप दस बोलने तो मैं मान सकता हूं कुछ ऊपर नीचे क तो यह क्या सही है तो आपको ठीक लगा उसके बाद क्या आपके साथ जस्टिस क्या वा फिर उसके बाद एक तो आपका 20 मिनट का टाइम चला गया आपके जो कॉश्चन साप अटेम्ट कर चुके थे वह चले गए उसके बाद कुछ इक्स्ट्रा कुछ क्या बोले आफिर आपकी बोले जो वहां पर कंडुक्टिंग जो संटर वाले थे उन लोगों से चाक्ति रहां ऐदो इस ईडिएशन गो आएड और यह क्या बात थी यह तो इस्टुएंट्स के साथ गलत नहीं क्या जो हो गया वहां करो हम कुछ नहीं कर स किसी ने बोला नहीं तो यह तो फिर कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा कि बाखी लोग खुश हो गए हो कि 10 minutes और मल गए हमें अक्ष्टा अच्छा यह 10 minutes अक्ष्टा मल गए वो तो एठ्छी का पात लेकिन आपने अपना 30 minutes में शुरुआत में जो कुछ किया वो सारा सब कुछ मिस हो गया शायद इसके लिए आपको थोड़ा सा गलत फील हो रहा होगा है ना बाकी लोगों को भी गलत फील होगा लेकिन जब बोल लिया गया आपसे कि जैसा है वैसा करो और स्टैंप एक्जाम के प्रेशन में फिर आप वहां पर अंदोलन तो कर नहीं सकते एक्जाम अटेंप्टी करोगे और यहां पर यह तो गलत बात है ना मुझे भी लगता है कि इसा कुछ हो सकता है तो दो सेट बनाने के साथ उन्हों ने हो सकता है एक तीसरा सैट भी तयार कर रखाओ कि ऐसा कुछ हो गया डेटा मिस हो गया तो वो तीसरा सेट डाल दिया जाए जिसमें बहुत सारे कॉश्चन्स तो सेम सेम कुछ होंगे उसी सेट जैसे लें कुछ कॉश्चन्स डिफरेंट भी होंगे शायद मुझे लगता ऐसा हुआ हो लेकिन ये भी ये भी एक तरह से गलत अब देखते हैं कि जब एक्जाम का रिजल्ट आता है तो सेट वन सेट टू सेट थी के साफ से अलग अलग तरीके से नर्मलाइजेशन होता है के नहीं होता है अगर आपकी बात आपने सही से अब्जर की और चेंज हो गया है तो जरूर से एक सेट थी अलग से रहा होगा तो फिर सेट वन सेट टू सेट थी के हिसाब से नर्मलाइजेशन होना चाहिए चले ये बात तो रही श्रीयस की तरफ से जो इस्ट्रेशन ने बता है अच्छा एक कौन सा सेंटर था आपका पिवीजी का ओफ इंजिनेरिंग नासिक नासिक में पिवीजी कालेज ऑफ इंजिनिरींग तो देखो मैं आएटी कंडक्टिंग कमेटी से बताउं गार इसकी जाच करें कि अईसा हुआ है तो क्यों हुआ है और अगर एसा आप पहले से थे प्रिपेर थे इस चीज हो जाती है जब उसके 30 minutes lost हो जाते हैं उसको वापस से जीरो से questions को देखना पड़ता है हरे questions को जो लड़ी questions को देख चुका है तो एक एक minute important है 30 minutes का तो बहुत जादा वेटेज होता है ऐसा नहीं होना चीए अगर ऐसा हुआ है तो आगे से ध्यान रखें ऐसा नहीं हो तो मैं आपर श्रियस की तरफ से और उस सेंटर में और भी जो स्टुडेंट्स हैं उन सब की तरफ से voice raise करता हूं अड़ा टीम की तरफ से कि अगर ऐसा हुआ है तो इसके लिए कुछ ना कुछ ना कुछ होना चाहिए कुछ ना कुछ सही होना चाहिए बच्चों के साथ जो injustice हुआ है उसको justice मिलना चाहिए तो इसी के साथ मैं ये जो session को end up करूंगा और मैं एक voice जो है डिले हो गया है कुछ-कुछ centers में तो जो लोग अगर ऐसे है सैट्टू देने के बाद आकर के इस वीडियो में आकर करे कमेंट करिएगा अगर ऐसा कुछ वा है तो कौन से centers में हुआ है तो चले आगे इसी मुहिम में आगे इसी वीडियो में आगे बढ़ेंगे आप लोग से